हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने iq neo6 android mobile phone में आप पासवर्ट लॉक कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह पासवर्ट लॉक रिमूव होने के बाद आपके mobile phone की सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटियल मे आपको यह option मिलेगा screen lock, screen lock पे select करना है अब जो भी आपने password lock लगा रखा है अपने phone पे उसे आपको password lock को यह एंटर करना है राइट किलिक करना है इससे आपका next page open होगा यहां पे लिखा हुआ complex password current screen lock यहां पे मेरा password lock पहले से set है आप password lock को remove करने के लिए आपको सबसे उप password lock remove हो जाएगा इस तरीके से ठीक है अब यह password lock remove होने के बाद आपके mobile phone के setting कैसे काम करेंगे इस तरीके से इसके बाद screen को on करेंगे तो आपका mobile phone का जो आपने last page छोड़ा होगा वो आपका last page direct open हो जाएगा आपके phone में आपको इस बीच में है कोई भी password lock लगा हुआ दिख shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करना है क्या है यह जो आपके mobile phone का setting page है इसे आपको फिर से open करना है ठीक है setting page को open करेंजिए setting page में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon search icon पर select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है screen lock screen lock आप type कीजिए तो आपको screen lock का option नीचे show हो जाएगा यहाँ पर आपको screen lock का यह वाला option select करना है जिसकी नीचे setting security लिखा होगा ठीक है इसे select करिए तो इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में